मचली पालन आप मचली पालन की तयारी कर सकते हैं सबसे पहले तालाब को पूरी तरह से साफ करके तयार करें और इसके बाद मचली पालन के लिए अच्छी गुणवक्ता के बीज इस्तेमाल करें अगर आप बाहर से बीज खरीद रहें हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि तालाब में कम से कम एक finger link size का ही बीज डालें मचली पालन के लिए रोहु, सिलवर और grease भागोर अदी मचलियों का पालन किया जा सकता है तालाब में मचली बीज डालने के 25 दिन बाद फसल तयार हो जाती है तालाब में पूरे वर्ष कम से कम गेल मीटर पानी का जलसतर बना कर रखें बारिश के मौसम में तालाब पर बाल का प्रभाव ना पड़े इसका ध्यान रखें तालाब में पानी का रंग गहरा हरा होने पर रासाइने खाद का उपयोग बंद करतें पानी का रंग गहरा भूरा और गंदला होने पर गोबर की खाथ का उप्योग बंद करतें, जैसे तलाब के पानी का रंग सामान हो जाए तो उर्वरकों का उप्योग धर से शुरू कर सकते हैं। इस तरह सही समय पर सही तरीके से मचली पालं करके आप अच्छा मुनाफ़ा क कमा सकते हैं।